नमस्कावन में हूँ शभे हूँ और आप देख रहें नियूस्वानीशन क्या चिराग पास्वान अपने चाचा यानि की परशुपती पारस से करेंगे मुलाकात क्या चुराग पास्वान सच में अब अपने अस्त्व के लड़ाई में चाचा को मनाने की कोशुश करेंगे ये सवाल असलिए क्योंकि खुद सके संकेत चुराग पास्वान ने दिये हैं आपको बता दे की जल्द ही केंद्र में मौनसून सत्र की शुरुवात होने वाली है और इस मौनसून सत्र के दोरान चाचा भतीजे के मुलाकात तैमानी जा रही है और इस मुलाकात के दोरान क्या वाकई बात बन जाएगी या बात और भी बिगड़ेगी ये तो आनवाला वक्त ही बताएगा लेकिन फलहाल चुराख पास्वान जिस सरीके से आक्रमक नजर आ रहे हैं लगातार आशरवाद यात्रा को लेकर उनकी तरफ से तैयारियां की जारी है हर वो जोर आजमाईश की जारी है कि किसी भी तरह से पार्टी में अपने वर्चस को बना कर रखा जा सके आपको बता दे कि चुराख पास्वान ने पहले भी इस बात की चर्चा की है कि लोजपा सर्फ और सर्फ उनकी है और अब तो उन्होंने चुनावायों को पत्र तक लिख डाला है कि पार्टी का सिंबल जंडा स्लोगन किसी को भी इस्तमाल करने की अनुमती नहीं है क्या कुछ जनकारी है हमारे पास आपको पूरी खबर विस्तार से बताते हैं लोजपा में तूट के बाद चुराख पास्वान और उनके चाचा पशुपति पारस के बीच पहले मुलाकात हो सकती है इसके संकेत खुद चुराख ने दिये हैं चाचा भतीचे के बीच लंबे समय से कोई मुलाकात नहीं हुई यह सलसला पार्टी में हुई ठूट के काफी पहले से ही जारी है चाचा पारस के नेतरत में परिवर्तन की मोहीम शुरू होने के बाद चुराख ने खुद उनके बंगले पर जाकर मुलाकात करने की कोशश के थी हराकिय संभव नहीं हो सका पत्रकारों से बादशीत के दौरान चुराख ने कहा कि संसत के मौनसून सत्र में उनकी मुलाकात चाचा से हो सकती है चराग ने कहा कि वो खुद अपने और उनके चाचा पशुपती पारस दोनों ही सांसद है ऐसे में मौनसून सत्र के दोरान उनकी मुलाकात होना कुछ और स्वभाविक नहीं है इसके साथ उन्होंने ये भी चोड़ा कि पार्टी पर हक की उनके लड़ाई जारी रहेगी उन्होंने कहा लड़ाई लंबी चलीगी पार्टी के 6 में से 5 सांसदों के पशुपती पारस को राष्टी अध्यक्ष चुन लिये जाने को चरग और समवधानिक बता रहे हैं उनका कहना है कि लूजपा के राष्टी अध्यक्ष अब वो ही है उन्होंने अपनी चाचा को पार्टी का नाम सिंबल अस्तमाल करने से रोकने की बात कही है अपनी पार्टी में विद्रोग का सामना कर रहे चराग पास्वान की आश्रवाद यात्रा का दूसरा चरण शुरू हो गया है पहले चरण के आशिरवाद यात्रा के बाद दिल्ली चले गए थे चराग और अब वो फिर बेहार लोटाए हैं शुक्रवार को पटना से बक्तियारपूर यानि कि आज बाढ मुकामा होते वे खगडिया चानिवारे हैं इस दोरान वो नगच्या कटिहार में कई जगह आयोजनों में शरीक होंगे उन्होंने कहा कि सभी उनका पूरा ध्यान रख रहे हैं और साथी साथ वो भी आशिरवाद यात्रा पर उनका अभी पूरा ध्यान लगा हुआ है उनके स्वजनों ने उन्हें सबसे मुश्किल समय में धोखा दिया है तो पार्टी में जब से विद्रोह का सामना चुराख पास्वान ने किया है तब से लगातार आक्रमक रोखोनों ने अक्तियार कर रखा है लगातार हिम्मत के साथ आगे बढ़ रहे हैं और इस सबाप के चरचा लगातार उनकी तरफ से की जारी है कि बड़ी ही मुश्किल समय में उनकी चाचा की तरफ से उनके परवार्जनों की तरफ से उनunya धोखा मिला अपने ही घर से उनन्हीं बेदाखल कर दिया गया अलाकिन सब के बीच अब ये मुलाकात तो तैह है एक तरफ सांसद खुद जराख पासवान भी जमूई से हैं दूसरी और पशुपती पारस भी अब ऐसे भी देखने वाली बात होगी कि इन दोनों की मुलाकात के बाद कौन सी नई तस्विर सामने निकल कर आती है जाद अपडेट के लिए आपने रहे नियूस वार्नीशन के साथ नमस्का